किसान साथियो यूपी सरकार करज माफी करेगी तो इससे पहले आप जान लेते हैं कि उत्तर परदेश के कौन से किसानों का कितना रिंड माफ किया जाए तब जाकर परदेश के सभी किसानों को रिंड माफी मिल सकती है आज के इस वीडियो में हम जर्चा करने वाले हैं कि उत्तरपरदेश के सरकार की और से आंकड़े निकाले गए उसके अनुसार दो क्रोड सातला किसान ऐसे है जिनका करजा तीन लाक रुपया से नीचे का है और तीन लाक से उपर के जो बाकी जो किसान है उनका केसिसी के माफ पर केसिसी का लोन कब लिया था क्योंकि योगी सरकार किसान करज़माफी में राज्य सरकार के वर्षे 2018 के बाद जितने भी केसिसी लोन दारक है उन सभी किसानों को रिड़माफी देने का निच्चे किया है और साथ में राज्य सरकार का कहना है जो किसान Disp ed скив संथ औश कर एकड़ की बीच की कर्शी भूमी है या ज्यादा है या कम और कम है तो फिर आपको लोन रासी मिलेगी क्योंकि सरकार का मानना है कि 5 एकड़ से अधिक जिसके किसान के पास भूमी है वो किसान करजदार नहीं हो सकता उसके पास रोजगार है उसके पास अच्छी पसल साथियों कि राजय सरकार सभी पर्कार के किसान को एक समान करजदार पर देना उसका अधिकार है उसकी जिम्मेदारी है और किसान परदेश के सभी यही चाहते हैं कि हमारे भी किसी या अन्य परकार की साइतारा से मिले सरकार से यही उमीद रखते हैं तो ऐसे में सरकार की जिम्मेदारी बनती है आपकी कमेंटराइज चैट सेक्शन में हमें बताना क्या योगी सरकार दो ए करने वाली है क्योंकि सरकार किसानों के बीच गिर चुकी है अब की बार अगर कर्जमा पी नहीं करेगी तो सरकार को निश्चित तोर दिखाई दे रहा है कि अगले विदान सभा चुनाओ में राज्य सरकार इतनी बूरी तरीके से जैसे गुजरात राज्य में या अन्य कोई विगराजियों में चुनाव की प्रकिर्या निरुनतर चलती आर यह बाजपा सरकार बन रहे हैं तो उसमें प्रे बाजपा सरकार यूपी में बनना मुश्किल हो जाएगा तो ऐसी इस थित्ति में सरकार करजमा पी आप सभी किसान साथियों को जुरूर करने वाली है किसान साथियों आप अटल रहे, नेड़े को बनाए रखे, आप विश्वास रखे, जरूर कर्जमापी होगी, मिलेंगे ऐसी नई जानकरी के साथ, अब तक के लिए किसान साथियों जेहिन जेवार